गुड मॉर्निंग क्लास फोर्थ। बेटा आज जो मैं आप लोगों को होमवर्क होमवर्क जो सेंड कर रही हूँ उसमें मैंने वैसे आप लोगों को होमवर्क ऑलरेडी सेंड भी कर दिया था चैप्टर नंबर फोर के वर्ड मीनिंग्स और पूरी एक्सरसाइज जिसमें true false, filling the blanks, question answer सब कुछ मैंने आप लोगों को ऑलरेडी सेंड कर दिया था। बट इन केस अगर किसी स्टूडेंट को वो नहीं मिला है तो मैं आपको रीसेंड कर रही हूँ, ठीक है। तो वो वर्क आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। जब तक हमारी नेक्स्ट क्लास होगी लाइव क्लास, तब तक आप लोग ये वर्क कंप्लीट कर लीजिएगा ताकि हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर सकें। ये जो चैप्टर हमने पढ़ा था टंग एंड टीथ, उसको मैं आप लोगों को एक बार वापस समराइज़ कर देती हूँ, जिससे कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम हुई भी होगी तो वो आप सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये चैप्टर बड़ा था इसलिए हमें टाइम लग गया थोड़ा, लेकिन अब मैं आपको सेट कर रही हूँ, पूरा एक साथ बता देती हूँ कि इस चैप्टर में हमने एग्जैक्टली पढ़ा क्या था और पूरा पीडीएफ सेंड कर दूँगी, तो ये पूरा चैप्टर आप कंप्लीट कर लेना, ठीक है। देखो फोर्थ चैप्टर था हमारा टंग एंड टीथ, जिसमें हमने टंग के बारे में पढ़ा था कि टंग एक मस्क्यूलर ऑर्गन होता है और इसमें टेस्ट बड्स होते हैं, ठीक है। हमने पढ़ा था जो फर्स्ट पार्ट होता है स्वीट टेस्ट के लिए होता है, फिर सॉल्टी, फिर सोर, और सबसे लास्ट में जो एरिया होता है ये बिटर टेस्ट बताता है हमें, कड़वा टेस्ट बताता है, ठीक है। तो हमें ये पता, हमने ये पता लगाया था कि टंग सिर्फ टेस्ट ही पता करने के काम नहीं आता, टंग के और भी सारे काम होते हैं, जैसे कि खाने को चबाने में, ठीक है, रोल करने में, खाने को मुंह के अंदर रोल करने में काम आता है। फिर हमने पढ़ा था कि टंग और क्या यूज़ लेता है, जो हमारे तीत पर जो चीज़ें रह जाती हैं, जो माउथ में जो चीज़ें रह जाती हैं उसको क्लीन करने के काम आता है। और हम और क्या खाने को अच्छी तरह हम स्वैलो कर पाए, यानी कि गटक पाए अच्छी तरह खाने को, उसमें भी हेल्प करता है। तो इस तरह हमने पढ़ा था कि टंग हमारे लिए क्या क्या हेल्प करता है। उसके बाद हमने पढ़ा था कि हम टंग की केयर कैसे कर सकते हैं। तो हमने पढ़ा था कि हमें अपने टंग को क्लीन करना चाहिए टंग क्लीनर से, और हमें स्पाइसी फूड नहीं खाना चाहिए, हमें गर्म खाना, हॉट फूड नहीं खाना चाहिए, मसालेदार खाना नहीं खाना चाहिए, और हमें हमें हम कुछ भी खाएं, चाहे थोड़ा सा भी मील क्यों ना लिया हो हमने, उसके बाद हमें अपने माउथ को अच्छी तरह रिंस करना चाहिए वाटर से, यानी पानी से धोना चाहिए। फिर हमने पढ़ा था कि अलग अलग जो एनिमल्स होते हैं वो टंग का अलग अलग यूज़ करते हैं। जैसे हमने पढ़ा था कि फ्रॉग है और स्नेक है, ये क्या करते हैं, ये अपने टंग को बाहर निकाल कर और अप इंसेक्ट्स को अपने अंदर ले लेते हैं, ठीक है। तो वो इस तरह आप खाने के लिए, इंसेक्ट्स को खाने के लिए अपने टंग का यूज़ करते हैं। फिर हमने स्नेक के बारे में पढ़ा था कि रात को जब उनको डायरेक्शंस नहीं मिल पाते हैं, उनको पता नहीं चल पाता कि कौन सी डायरेक्शन में उनको जाना है, तो वो टंग का यूज़ करते हैं। ये हमने टंग के बारे में पढ़ा था। फिर हमने पढ़ा टीथ के बारे में। तो टीथ के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि टीथ बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी बॉडी का। टीथ की हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, फूड को ग्राइंड कर पाते हैं, यानी कि उसका पेस्ट बना पाते हैं, ठीक है, जिससे कि वो वो चीज़ हम अच्छी तरह खा सकें। तो दांत की मदद से ही तो हम उसको अच्छी तरह चबाते हैं खाने को, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था कि टीथ से ही हमारे फेस को शेप मिलता है, यानी कि हमारे चेहरे को आकार किससे मिलता है, टीथ से मिलता है, और टीथ की मदद से ही हम लोग अच्छी तरह क्लियरली बोल पाते हैं, ये हमने पढ़ा था। फिर हमने पढ़ा था कि जो टीथ होता है ये इसका जो आउटर मोस्ट पार्ट होता है वो इनेमल का बना होता है। ये रहा इनेमल, वो इनेमल का बना हुआ होता है और ये इनेमल हमारे जो बॉडी है उसका सबसे हार्ड पार्ट होता है, हार्डेस्ट पार्ट होता है। इससे ज़्यादा हार्ड हमारी बॉडी में कुछ नहीं है, सबसे हार्ड अगर कुछ है तो वो है इनेमल। फिर हमने पढ़ा था कि जो टीथ होते हैं वो हमें डिफरेंट शेप देते हैं और टीथ का अलग अलग फंक्शन होता है, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था कि जो न्यू बॉर्न बेबी होता है उसमें तीत नहीं होता, उसके तीत नहीं होता है। फिर जब बेबी सिक्स मंथ का हो जाता है तब उसके पहला तीत आता है। फिर जब बच्चा टू टू थ्री इयर्स का हो जाता है तब उसके ट्वेंटी प्राइमरी तीत आते हैं और उन तीत को हम मिल्क तीत या टेम्परेरी तीत कहते हैं, जो कि जब बच्चा पाँच से छः साल का हो जाता है तब ये ट्वेंटी तीत टूट जाते हैं, जो हमारे टेम्परेरी तीत होते हैं वो टूट जाते हैं। उसके बाद जो तीत आते हैं वो परमानेंट तीत होते हैं और फिर वो टूटते नहीं हैं, और अगर वो टूट गए तो वो दोबारा नहीं आते हैं, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था जो टीनेजर्स होते हैं उनके ट्वेंटी एट तीत होते हैं और जब हम लोग पूरी तरह एडल्ट हो जाते हैं, जब हम एकदम अच्छी तरह बड़े हो जाते हैं तब हमारे फोर तीत और आते हैं, यानी कि ट्वेंटी एट तो हमारे पहले ही से थे और फिर जब हम बड़े हो जाते हैं अच्छी तरह तब हमारे फोर तीत और आते हैं जिनको हम विजडम तीत कहते हैं, ठीक है। तो फिर हमने पढ़ा कि जब आद, जब हम एडल्ट हो जाते हैं तो एडल्ट के थर्टी टू परमानेंट टीथ होते हैं। थर्टी टू में से सिक्सटीन तो ऊपर अपर जॉ यानी कि ऊपर की तरफ होता है और सिक्सटीन लोअर जॉ यानी कि नीचे के दांत होते हैं, ठीक है। ऊपर के जबड़ों में जो दांत होते हैं वो भी सिक्सटीन होते हैं और नीचे जो होते हैं वो भी सिक्सटीन होते हैं। फिर हमने पढ़ा टाइप्स ऑफ टीथ के बारे में कि कैसे अलग अलग टाइप के टीथ होते हैं और वो क्या क्या काम करते हैं। तो हमने पढ़ा इंसीजर्स। इंसीजर्स यानी कि पहले जो हमारे ऊपर के जबड़े में और नीचे के जबड़े में जो पहले के चार दांत होते हैं, ऊपर भी और नीचे भी, यानी कि टोटल एट, ऊपर चार और नीचे चार, यानी कि टोटल एट जो दांत होते हैं आगे आगे के, वो होते हैं हमारे इंसीजर्स, उनको हम कहते हैं इंसीजर्स। ये फोर फ्रंट टीथ होते हैं और इनको हम कटिंग टीथ भी कहते हैं। कटिंग टीथ क्यों कहते हैं? क्योंकि ये हमें खाना को काटने में मदद करता है। जब चीज़ को हम काट कर खाते हैं वो हम इन्हीं दांतों से खाते हैं और इन दांतों को हम इंसीजर्स कहते हैं। ये पहले के चार, ऐसे ही नीचे भी चार होते हैं, इनको हम इंसीजर्स कहते हैं। फिर हमने कनाइंस के बारे में पढ़ा। कनाइंस क्या होते हैं? ये जो नोकीले दांत होते हैं ये कनाइंस होते हैं, ठीक है। ये भी ऊपर दो होते हैं और नीचे भी दो होते हैं, ठीक है। ये इंसीजर है, इंसीजर के पास दो, यहाँ पे एक नुकीला दांत होगा, यहाँ पे भी एक नुकीला दांत होगा और ऐसे ही नीचे भी एक नुकीला दांत होगा, इधर भी एक नुकीला दांत होगा। तो टोटल फोर हमारे पास कितने होते हैं? कनाइंस होते हैं, दो ऊपर की तरफ और दो नीचे की तरफ। इनको हम टीयरिंग टीथ भी कहते हैं, यानी कि जब हमें किसी चीज़ को फाड़ना होता है तो फाड़ने में जो मदद करती हैं, जो दांत मदद करते हैं, उनको हम कनाइंस कहते हैं। फिर है हमारे पास प्रीमोलर्स। प्रीमोलर्स क्या होते हैं? प्रीमोलर्स फोर होते हैं, यानी कि दो इधर ऊपर की तरफ, दो इधर ऊपर की तरफ, है ना, लेफ्ट और राइट में, और ऐसे ही दो नीचे की तरफ भी होते हैं, दो इधर और दो इधर। तो टोटल यानी कि ऊपर भी चार होते हैं और टोटल नीचे भी चार होते हैं, ऊपर चार और नीचे चार, तो टोटल हो गए एट, ठीक है। तो इनको हम क्रैकिंग टीथ भी कहते हैं, यानी जब हमें कोई चीज़ तोड़ कर खाना होता है तब हम जो जिन दांतों का यूज़ करते हैं वो कहलाते हैं प्रीमोलर्स। फिर बात आती है मोलर्स की। मोलर्स क्या करते हैं? इनको ग्राइंडिंग टीथ कहते हैं, यानी कि खाने को पीसने में मदद करते हैं, ठीक है।
जब हम कोई चीज़ चबा कर खाते हैं तो ग्राइंडिंग टीथ हमारी उसमें मदद करते हैं और वो होते हैं मोलर्स। और मोलर्स हमारे कितने होते हैं? सिक्स होते हैं। सिक्स ऊपर की तरफ और सिक्स ही नीचे की तरफ, यानी टोटल ट्वेल्व हो गए, ठीक है। सिक्स ऊपर की तरफ और सिक्स नीचे की तरफ, ऐसे ध्यान रखना। और अगर हो सकेगा तो मैं ना एक फ़ोटो भेज दूंगी तो जिससे आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि इंसीजर्स क्या होते हैं, कनाइंस क्या होते हैं, ठीक है। मैं सर्च करूंगी, अगर मुझे कोई ढंग की फ़ोटो मिल गई तो मैं आपको सेंड कर दूंगी। उसके बाद है केयर ऑफ टीथ। तो हम अपने दांतों की केयर कैसे कर सकते हैं, कैसे उनको सही रख सकते हैं। तो हमने क्या पढ़ा था कि हमें ना दो बार ब्रश करना चाहिए अच्छी तरह, और अगर हम ठीक से ब्रश, ब्रश नहीं करते हैं तो फिर क्या होता है, उसमें जर्म्स लग जाते हैं, ठीक है, बैक्टीरिया लग जाते हैं, और फिर वो बैक्टीरिया जब हमारे खाने को खाते हैं तब वो एक एसिड निकालते हैं जिसके कारण हमारे दांत में छेद हो जाता है, हमारे दांतों में कैविटीज़ हो जाती है और जिससे हमारे दांतों में दर्द होता है, ठीक है। तो अगर हमारे परमानेंट टीथ एक बार टूट जाते हैं तो वो वापस नहीं आते हैं, इसलिए हमें अपने दांतों का अच्छी तरह ध्यान रखना चाहिए। जब हम खाना खाते हैं तो उसके बाद हमें अपने टीथ को अच्छी तरह क्लीन कर लेना चाहिए, वरना अगर हम क्लीन नहीं करेंगे तो वो जो खाना है वो हमारे दांतों पर चिपक जाता है, जिससे जो हमें क्या होता है, प्लेग हो जाता है, एक येलो कलर की लेयर बन जाती है हमारे दांत पर, जिसको हम कहते हैं प्लेग, और जिससे फिर हमें हमारे दांतों में दर्द होने लगता है। उसके लिए क्या हैबिट कर सकते हैं हम अपने टीथ को क्लीन रखने के लिए? सबसे पहले तो हमें दिन में दो बार ब्रश करना चाहिए। फिर कुछ भी अगर हम खाते हैं तो उसके बाद हमें अपने माउथ को रिंस करना चाहिए, यानी पानी से धोना चाहिए। फिर हमें जब जब हम ब्रश करते हैं तो हमें अप एंड डाउन मोशन में, सर्कुलर मोशन में ब्रश करना चाहिए। और हमें बहुत सारे रॉ यानी कि कच्चे फ्रूट और वेजिटेबल्स खाने चाहिए, जिससे हमारे दांतों की एक्सरसाइज हो जाती है। और हमें टाइम टू टाइम डेंटिस्ट के पास जाना चाहिए, ठीक है। फिर हमने पढ़ा टीथ ऑफ एनिमल्स। एनिमल्स के टीथ के बारे में हमने पढ़ा कि कुछ ग्रेजिंग एनिमल्स होते हैं, यानी जो घास चरने का काम करते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, घास चरने वाले जो ग्रास खाते हैं या जो पत्ते खाते हैं, उन जानवरों के पास जो टीथ होती है वो होते हैं इंसीजर्स, ठीक है। वो इंसीजर्स इनको मदद करते हैं खाने को तोड़ के खाने में। फिर है जो फ्लैश ईटिंग एनिमल्स होते हैं, उनके पास कौन से दांत होते हैं, उनके पास होते हैं कनाइंस, ठीक है। क्यों हमने पढ़ा था ना कि जब हम किसी फूड को फाड़ कर खाते हैं, तो अब देखो ये जो फ्लैश ईटिंग एनिमल्स है ये मांस खाते हैं, तो इनको मांस फाड़ना पड़ता है, तो फाड़ने के लिए जो दांत यूज़ करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, कनाइंस या फिर टीयरिंग टीथ कहते हैं, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था कि कुछ ऐसे एनिमल्स भी होते हैं जिनके जो दांत हैं वो हमेशा ग्रो करते रहते हैं, यानी हमेशा बढ़ते ही रहते हैं, कभी भी दांत उगना मतलब बढ़ना छूटता नहीं है, रुकता नहीं है कभी भी। तो ऐसे दांतों को हम क्या कहते हैं, टस्क कहते हैं, टी यू एस के टस्क कहते हैं। जैसे एलिफेंट के दांत हैं, एलिफेंट के दांत हमेशा बढ़ते ही रहते हैं, देखो इसलिए ये इतने बड़े बड़े हो जाते हैं, ठीक है। तो ये दांत उनको हेल्प करते हैं, ठीक है। और फिर हमने पढ़ा था कि कुछ रोडेंट्स होते हैं, यानी कुतरने वाले जानवर, जो कुतर के खाते हैं वो जानवर जो होते हैं वो भी दांतों का यूज़ करते हैं, ठीक है।
तो उनके दांत भी हमेशा बढ़ते रहते हैं। ये हमने पढ़ा था। फिर इस चैप्टर की एक्सरसाइज देख लीजिए। इस चैप्टर में हमने पढ़ा bitter taste is mostly sense towards. Bitter taste कौन सी तरफ से आता है, तो हमने पढ़ा बैक की तरफ से आता है, जो सबसे पीछे का तरफ होता है, जो टंग होता है वो। Tongue also helps to clean. Tongue हमें क्या साफ करने में मदद करता है, हमारे माउथ और हमारे टीथ दोनों, तो इसलिए हमने लिखा बोथ। बेटा ये ध्यान देना कि टिक द करेक्ट ऑप्शन में आप लोगों को ऑप्शंस पूरे लिखने हैं, पूरे ऑप्शंस लिखने के बाद जो करेक्ट आंसर है उस पर टिक करना है, सिर्फ डायरेक्ट करेक्ट आंसर नहीं लिखना है, पूरे ऑप्शंस लिखने हैं और फिर करेक्ट ऑप्शन पर टिक करना है, इस बात का ध्यान देना, ठीक है। फिर हम कौन हमारे फेस को शेप देता है, तो टीथ देता है, ठीक है। फिर हमने पढ़ा कि ना हमारे कनाइंस कितने होते हैं, तो हमारे दोनों जॉ में यानी ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ कितने कनाइंस होते हैं, हम लोगों के टू कनाइंस होते हैं। फिर हमने पढ़ा फ्लैश ईटिंग एनिमल्स के पास जो टीथ होता है वो कैसा होता है, तो फ्लैश ईटिंग एनिमल्स के जो टीथ होता है वो टीयरिंग टीथ होता है। क्यों? क्योंकि वो मांस फाड़ कर खाते हैं तो उनको टीयरिंग टीथ की ज़रूरत होती है, ठीक है। फिर हमारा टंग जो है वो मस्कुलर ऑर्गन होता है और हमारा टंग का एक स्मॉल फंक्शन ये भी है कि वो टेस्ट कर सकता है फूड को। और जो हमारा आउटर मोस्ट पार्ट होता है टीथ का, उसको हम क्या कहते हैं, इनेमल कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें मैंने आपको पढ़ा दी थी। इंसीजर्स हमारे फोर फ्रंट टीथ होते हैं, वो इंसीजर्स कहलाते हैं, और हमारा टीथ जो है वो इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी बॉडी का। फिर ये true false, match the following और क्वेश्चन आंसर, ये सब मैं आपको अभी सेंड कर दूंगी। ये वर्क जिसका कंप्लीट नहीं है वो इस वर्क को कंप्लीट कर लेना, ठीक है। तो इस चैप्टर का मैं आप लोग को वर्ड मीनिंग और ये पूरी exercise A B C D E ये पूरा मैं आपको सेंड करूँगी। क्वेश्चन आंसर्स भी मैं लिख कर सेंड कर दूँगी। तो ये वर्क आप लोग पूरा अपने नोटबुक में कंप्लीट कर लेना, ठीक है। और फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम हो इस चैप्टर में तो आप मुझे बताना, मैं आपको वो चीज़ समझा दूँगी। ओके बेटा, बाय बाय, टेक केयर।